आपका स्वागत है आज मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ बटरफलाई केडल और बोटल यह आप देख रहे हैं यह बोटल है इसके साथ में मिली है यह केडल है इलेक्टिक केडल पानी घरम करने के लिए अभी मैं आपको इसमें पानी घरम करके दिखाऊंगा चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं अगर आपने हमारी चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइ कि यहां पर बटरफ्लाइ लिखा हुआ बटरफ्लाइ का लोगो बना हुआ तितली बनी विए और यह कि बहुत ही बेस्ट क्वाल्टी की बोटल है इसको पहले हम उपर करेंगे इस वारसल को लगा दिया अब इसे बंद करेंगे यह बंद हो गई यह केडल मिली विया में यह अटोमेटिक कट ओफ स्विच भी इसके साथ में है अटो कट ओफ स्विच है यह आप देख सकते हैं यह इसकी प्लेट है पावर प्लेट जिसको पर हम इसके उपर इसे रखते हैं फिर इसको हम इसमें 220 वी सोट के सप्लाई देंगे फिर इसमें पानी गरम होगा अभी हम आपको पानी गरम करके दिखाने जा रहे हैं चलिए मैं और आवाट नहीं कर दो प्लीज हमारे चैनल को सस्क्राइब करें चलिए अमैं आपको पानी गरम करके दिखाता है यह पावर कोड है आपको यह भी दिखाओंगा इस यह कितना बिजली खाती है इस मीटर में हमारे एंप्र में लिखहा है यह कितने एंप्र ले रही है चल्व हाँ लगाड़ मैं लगा दिया है और यहाँ से ओन कर देंगे स्विच को सद्विच को ओन कर दिया है यह देखिए यह ले रही है सीक्स एंसरे लेगे विच्ट सिक्स फाइंट ऐट नंके जितना लिए एटड़ आब इस ay आपको आफ करने की जरूरत नहीं कि बहुत ज्यादा गरम होते ही आप देखिए पानी खोलने लगा इसके अंदर भाफ निकलने लगी है यह कट ओफ स्विच है अब मैंने इसे बंद कर दिया है अभी देखना यह ऑटोमेटिक कट ओफ हो जाएगी यह स्विच पर आवाज आ थे वीँ आप देखो सकते ही एक बेस्ट करने बहुत कुछ ही मिन्चो में फानी गरम हो गया एक दम खौल गया है यह एक से दो मिनट ही लगते हैं इस पूरे प्रोसेस में एक मिनट भी नहीं लगता है पहले ही पानी गरम हो जाता और इस की आप आप एक एलेक्टिक केडल लेना चाहता है तो बेटर फिलाई की ये कडल मगा है ये एक बेस्ट केडल है वीडियो देखने के लिए थैंक यू अगर आपने को वीडियो अच्छी लगे तो फिलीज वीडियो को लाइक करें थैंक यू